Hello everyone, welcome to my channel. Class 11th का chapter 2 कर रहे हैं और आज का टॉपिक है some important methods in psychology. तो some important methods in psychology basically यहाँ पे ये कह रहे हैं कि हम जो डेटा कलेक्ट करते हैं उसमें ना बहुत uh, अलग मेथड्स हो सकते हैं। जैसे कि यहाँ लिखा हुआ है OBSERVATION METHOD हो सकता है, एक्सपेरिमेंटल मेथड हो सकता है, कोरिलेशनल मेथड हो सकता है, सर्वे हो सकता है, साइकोलॉजिकल टेस्टिंग हो सकती है, केस स्टडी होती है। तो ये सारे मेथड्स हैं जिनसे हम अपना डेटा कलेक्ट करते हैं। तो you can observe the behaviour of spectators of watching a football match. जैसे ऑब्जर्वेशन कहाँ यूज़ हो सकती है, किस सिचुएशन में, जैसे लोग फुटबॉल मैच देख रहे हैं तो उनका बिहेवियर कैसा होगा, आप वहाँ पे चुपचाप बैठ के ऑब्जर्व कर सकते हो, वहाँ ऑब्जर्वेशन यूज़ हो सकता है। फिर एक्सपेरिमेंट में you can conduct experiment to see if children taking an examination do better in the classroom in which they have studied और the subject in the examination hall. मतलब आप एक्सपेरिमेंट करके, एक्सपेरिमेंट का मतलब क्या होता है, जहाँ पे आपने कोई कंडीशन कंट्रोल करी है, तो अब यहाँ पे आप कंट्रोल कर रहे हो। एक बार तो आपने एग्ज़ाम उनको उसी क्लासरूम में देने दिया बच्चों को जहाँ उन्होंने पढ़ा था, और एक बार उनको दूसरे कमरे में ले गए और बोला यहाँ एग्ज़ाम दो, तो ये देखने के लिए कि एग्ज़ामिनेशन वो कहाँ ज़्यादा बेटर देते हैं, तो इसको एक्सपेरिमेंट बोलते हैं, जहाँ पे हम चीज़ें कंट्रोल करते हैं। तो हमने कंट्रोल क्या किया है यहाँ पे कि कुछ लोगों को तो नेचुरली जहाँ देते हैं वहीं देने दिया क्लास में, और कुछ लोगों को हमने दूसरे रूम में बिठा दिया, तो हम कंट्रोल कर रहे हैं यहाँ पे, इसलिए एक्सपेरिमेंट है। फिर कोरिलेशन मेथड में आ, होता है जैसे you can correlate intelligence with self esteem, जहाँ पे आप कोरिलेशन निकाल रहे हो कि जिसकी इंटेलिजेंस लेवल ज़्यादा होगा क्या उसका सेल्फ एस्टीम भी ज़्यादा होगा, कोरिलेट कर रहे हो दोनों को आपस में, या जिसका इंटेलिजेंस लेवल ज़्यादा होता है उनकी सेल्फ एस्टीम कम होती है या ज़्यादा होती है, आपस में कोरिलेटेड है या नहीं है। फिर सर्वे मेथड होगा कि जब आप मान लो बहुत बड़ी पॉपुलेशन से कोई डेटा लेना चाहते हो, जैसे स्टूडेंट से, कि उनका एटीट्यूड प्राइवेटाइजेशन ऑफ एजुकेशन में उनका क्या एटीट्यूड है उसकी तरफ, तो वो सर्वे हो गया। फिर साइकोलॉजिकल टेस्ट यूज़ किए जा सकते हैं इंडिविजुअल डिफरेंसेस चेक करने के लिए कि हम सबके इंडिविजुअल डिफरेंसेस क्या हैं, हमारे अंदर जो एट्रीब्यूट्स हैं वो कैसे अलग अलग हैं। हम अपने साइकोलॉजिकल टेस्ट कंडक्ट करके लोगों के ऊपर ये डेटा कलेक्ट कर सकते हैं। केस स्टडी किस केस में करी जाती है, जैसे हमने कोई स्पेशल केस है उसके ऊपर हमने एक स्टडी करनी है, तो किसी बच्चे की जैसे लैंग्वेज डेवलपमेंट कैसे होती है उसके ऊपर आप स्टडी कर रहे हो, तो आप उसको केस स्टडी करोगे कि आपने केस लिया है इसको आप स्टडी कर रहे हो कि बच्चों की लैंग्वेज डेवलपमेंट कैसे होती है, तो आप एक एक बच्चे को स्टडी कर रहे हो। ये सारे तरीके हैं। तो सबसे पहले हम इसमें OBSERVATION METHOD पढ़ेंगे। ऑब्जर्वेशन का मतलब क्या है कि हम उसको बड़े ध्यान से देख रहे हैं। देखो एक तो होता है देखना खाली लुकिंग, और दूसरा होता है ऑब्जर्वेशन, दोनों में बहुत फ़र्क है। लुकिंग में आप बहुत ज़्यादा नोटिस नहीं करते हो कोई चीज़, आप जस्ट देख रहे हो, लेकिन ऑब्जर्वेशन मीन्स आप हर चीज़ नोट कर रहे हो, आप एक एक चीज़ देख रहे हो बिहेवियर में, और जो आप सोच के आए हो ना, जिस चीज़ को आपने देखना है ध्यान से, उसके ऊपर फोकस है आपका कि वो कैसे बिहेव कर रहे हैं, उसमें कौन सा बिहेवियर आपने नोट करना है। तो ये बहुत पावरफुल टूल है साइकोलॉजिकल इंक्वायरी में।
बिहेवियर स्टडी करने के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होता है। हम कई चीज़ें पूरा टाइम देखते हैं लेकिन हम नोटिस नहीं करते उसको, ये कह रहे हैं हम उसको ऑब्जर्व नहीं करते। तो लेकिन अब ऑब्जर्वेशन में क्या होता है कि हमें बहुत केयरफुली किसी को ऑब्जर्व करना है थोड़ी देर के लिए और उसके बारे में बहुत सारी चीज़ें पता चलती हैं। तो वह scientific observation differs from day to day observation in many respect. तो अगर हम साइंटिफिक ऑब्जर्वेशन की बात करें तो उसमें क्या होता है, पहले चीज़ होती है selection. Psychologist do not observe all the behaviour that they encounter, मतलब सब कुछ नहीं ऑब्जर्व करते हैं, उनको एक सेलेक्ट करना पड़ता है कि कौन सा बिहेवियर ऑब्जर्व करना है। तो rather they select a particular behaviour. अब example, you may be interested to know how children studying in class 11 spend their time in school. तो अब आपको अगर स्टडी करना है कि बच्चे स्कूल में कैसे टाइम स्पेंड करते हैं और क्लास 11th के बच्चे in particular, two things are possible. As a researcher you might think you have a fairly good idea about what happens in school. You might prepare a list of activities and go to the school. पहले तो आप एक लिस्ट ऑफ एक्टिविटीज़ बनाओगे कि स्कूल में बच्चे क्या-क्या करते हैं, आ, बच्चे क्लास में बातें करते हुए कितना टाइम स्पेंड करते हैं, फिर वो लंच टाइम में कैसे टाइम स्पेंड करते हैं, फिर वो स्पोर्ट्स में जाके कैसे टाइम स्पेंड करते हैं। तो आप लिस्ट ऑफ एक्टिविटीज़ बनाओगे and you go to the school with the view to find out their occurrences. Alternatively you might think that you do not know what happens in the school and by your observation you would like to discover it. तो आपने सोचा हुआ था कि आपने देखना है कि 11th क्लास के बच्चे कैसे बिहेव करते हैं, ऑब्जर्व करना है, तो या तो पहले से लिस्ट बना के ले जाओ या आप अननोइंगली, अ, अ, बिल्कुल कुछ सोच के मत जाओ, जैसा वहाँ जाके ऑब्जर्व करो कि वो क्या-क्या कर रहे हैं और नोट डाउन करो, ठीक है। तो इसलिए हम सेलेक्ट करते हैं कि एक्चुअली में हमने ऑब्जर्व करना क्या है। फिर आता है रिकॉर्डिंग, फिर हम उसको रिकॉर्ड कर रहे हैं, रिकॉर्डिंग कर रहे हैं अलग-अलग तरीके से, जैसे टेली मार्क्स होते हैं ना, टेली मार्किंग, टेली जैसे हम इस तरीके से, अ, लाइंस बना के टेली मार्क करते हैं कि एक बार करा, दो बार करा, तीन बार करा, चार बार, फिर पाँच पूरा हो गया, फिर दोबारा ऐसे टेली मार्किंग कर सकते हैं। सपोज़ हम ऑब्जर्व कर रहे हैं कि कोई बच्चा क्लास में कितनी बार डिस्ट्रैक्ट होता है, तो हमने देखा तो हमने उसको टेली मार्क करा कि एक बार, दो बार, तीन बार, बच्चे कितनी बार क्लास में डिस्ट्रैक्ट होते हैं या बच्चे कितनी बार क्लास में आंसर करते हैं, उस टाइप की चीज़ें। तो, अ, टेली मार्किंग हो सकता है, या आप नोट्स बना रहे हो, किसी चीज़ को नोट्स लिख रहे हो शॉर्ट हैंड में, जल्दी जल्दी नोट्स लिख रहे हो, सिम्बल्स का यूज़ कर रहे हो, फोटोग्राफ्स ले रहे हो, वीडियोज़ ले रहे हो। क्यों रिकॉर्ड करना ज़रूरी है? क्योंकि आप ऑब्जर्व करके आ गए, फिर उसके बाद जब आप वापस आए अपने, अ, जहाँ पे आप, अ, आपकी लैब है या जहाँ पे भी आप काम करते हो, और आप कई चीज़ें भूल गए, तो इसलिए आपको साथ-साथ ही उसको नोट करके रिकॉर्ड करना है। फिर एनालिसिस ऑफ डेटा होता है, जो ऑब्जर्वेशन आपने करी है उस डेटा को आप एनालाइज करते हो एंड उसका मीनिंग निकालने की कोशिश करते हो कि उसका क्या मीनिंग निकलता है। It is important to know that making good observation is a skill. ये भी एक स्किल होता है। Good observer knows what he is looking for, whom he wants to observe, when and where the observation. मतलब एक गुड ऑब्जर्वर वही होता है जिसको पता होता है कि वो क्या देख रहा है, तो वो चीज़ कब नोट करनी है, कैसे नोट करनी है। तो ये भी एक स्किल है।
इसके लिए भी ना आपको एक्सपीरियंस चाहिए होता है। फिर टाइप्स ऑफ ऑब्जर्वेशन में बहुत अलग-अलग टाइप्स हैं। जैसे फर्स्ट इज़ नेचुरलिस्टिक और कंट्रोल्ड ऑब्जर्वेशन एक पहली टाइप है। जब आप अपनी नेचुरल रियल सेटिंग में किसी को ऑब्जर्व करते हो उसको नेचुरलिस्टिक ऑब्जर्वेशन कहते हैं। अब रियल सेटिंग का मतलब है जैसे पार्क में बच्चे खेल रहे हैं, आप जाके बैठ के ऑब्जर्व करने लगे, आपने उनको डिस्टर्ब नहीं किया, उनको पता नहीं है आप ऑब्जर्व कर रहे हो, वो अपना नेचुरल बिहेव कर रहे हैं, तो वो नेचुरलिस्टिक ऑब्जर्वेशन है। स्कूल में आप, अ, क्लास में चुपचाप पीछे बैठ के ऑब्जर्व कर रहे हो, लेकिन वो भी थोड़ा सा बच्चों को पता चल जाता है ना, तो फिर बच्चे अलग तरीके से बिहेव करते हैं। तो इस केस में क्या करो कि आप जो वीडियो कैमराज लगे होते हैं आजकल क्लासेस में, आपने वीडियो के थ्रू ऑब्जर्व कर रहे हो, क्लास में बच्चों को नहीं पता, तो नेचुरलिस्टिक ऑब्जर्वेशन वो होती है। दूसरी, अ, यहाँ पे क्या है कि ऑब्जर्वर कोई मैनिपुलेशन नहीं कर रहा, मतलब जो चल रहा है उसी को ऑब्जर्व कर रहा है। जैसे हॉस्पिटल में हो गई, घरों में कर सकते हो, स्कूल में, ऑब्वियसली परमिशन लेके। देन, अ, कंट्रोल्ड वाली होती है दूसरी, इसका उल्टा जो है कंट्रोल्ड ऑब्जर्वेशन। इसमें क्या होता है, you need to control certain factors. जैसे आप कंट्रोल कर रहे हो कुछ चीज़ों को और फिर आप ऑब्जर्व कर रहे हो। यहाँ पे मतलब आप नेचुरल नहीं, आपको थोड़े चेंज करना पड़ेगा, थोड़ा मैनिपुलेट करना पड़ेगा। For example if you read box 2.1 you will come to know that smoke could. अच्छा, अब इसके लिए इन्होंने एक एक्सपेरिमेंट नीचे बताया हुआ है, उसको ये कह रहे हैं कि उसको आप पढ़ोगे तो आपको पता चलेगा कि कंट्रोल्ड कंडीशन क्या होती है। इसको कंट्रोल लेबोरेटरी ऑब्जर्वेशन भी बोलते हैं। तो मैं आपको वैसे जनरली पहले बता देती हूँ, फिर हम इस बॉक्स की बात करेंगे। कंट्रोल कंडीशंस होता है जहाँ पे आपने सपोज कुछ चीज़ें अपने हाथ में मैनिपुलेशन के लिए रखी हुई है कि आप ये स्टडी करना चाहते हो कि अगर बैकग्राउंड नॉइज़ बहुत ज़्यादा होगी तो बच्चे जो है एग्ज़ाम में वो कैसा, कैसा करेंगे, और अगर बैकग्राउंड नॉइज़ नहीं होगी तो कैसा करेंगे। तो आपने क्या किया, दो रूम्स में बच्चों को बिठाया एग्ज़ाम के लिए, एक रूम में तो बिल्कुल ही शांति है और एक रूम में ना बैकग्राउंड नॉइज़ है बहुत ज़्यादा। तो आपने क्या करा, कंट्रोल्ड कंडीशंस क्रिएट करी है कि एक तो नॉर्मल है और एक जगह पे बहुत नॉइज़ है। अब उनको आपने एग्ज़ाम देने के लिए बोला बच्चों को और दोनों का कंपैरिजन करा कि किन्होंने ज़्यादा बेटर करा। एक तो ये तरीका होता है। दूसरा होता है कि आपने एक ही क्लासरूम में बहुत सारे बच्चों को एग्ज़ाम देने के लिए बिठाया और वहाँ पे एक स्पीकर लगा हुआ है, तो बीच बीच में आप क्या कर रहे हो, म्यूज़िक ऑन कर रहे हो और म्यूज़िक जो है वो बज रहा है हल्का हल्का, कहीं कहीं वो तेज़ हो रहा है, कभी कभी वो कम हो रहा है, मैनिपुलेशन कर रहे हो आप, और आप देख रहे हो कि इसकी वजह से उनके एग्ज़ाम्स में या उनके परफॉर्मेंस में क्या फ़र्क पड़ रहा है। तो जब हम इस तरह का कुछ करते हैं जहाँ पे हमारे हाथ में कुछ मैनिपुलेशन होती है या कुछ हम कंट्रोल कर रहे हैं, तो वो कंट्रोल्ड ऑब्जर्वेशन है। वहाँ पे नेचुरली नहीं हो रहा है, आपने कुछ ना कुछ चेंज करा है, बीच में मैनिपुलेट करा है, ठीक है।
फिर होती है non participant and participant observation. Observation दो तरीके से हो सकती है, या तो आप खुद उसका पार्ट बन जाओ या आप दूर से ऑब्जर्व करो, ठीक है। And in the first case person being observe may not be aware. तो जब आप दूर से ऑब्जर्व करते हो तो जिसको आप ऑब्जर्व कर रहे हो उसको नहीं पता आप ऑब्जर्व कर रहे हो, आप चुपचाप ऑब्जर्व कर रहे हो दूर से खड़े होके, ठीक है। एंड आप जस्ट एक ऑब्जर्वेशन देख रहे हो कि वो कैसे बिहेव कर रहे हैं। एंड उसके अलावा जब आप उस, जैसे यहाँ पे लिखा है कि जैसे आप क्लासरूम में बैठ जाते हो बिना इंटरफेयर करे, बिना पार्टिसिपेट करे, तो उसको आप बोलेंगे नॉन पार्टिसिपेंट ऑब्जर्वेशन, कि आप चुपचाप पीछे से आके बैठ गए, किसी को पता नहीं चला और आप नॉन पार्टिसिपेंट हो और आप चुपचाप दूर से ऑब्जर्व कर रहे हो, ठीक है। इस केस में जिसको आप ऑब्जर्व कर रहे हो उसको नहीं पता कि आप ऑब्जर्व कर रहे हो। और पार्टिसिपेंट ऑब्जर्वेशन क्या होती है? पार्टिसिपेंट ऑब्जर्वेशन में observer becomes the part of the school of the group. अच्छा, ये बहुत इंटरेस्टिंग होती है। इसमें क्या होता है, सपोज एक रिसर्चर है, ऑब्जर्वर है, वो खुद ही स्कूल स्टूडेंट बन के स्कूल में चला गया और क्लास में अपने आप को स्टूडेंट बना के बैठ गया और फिर वो इंटरेक्ट कर रहा है बच्चों से, उसको उसको नोट कर रहा है कि बच्चे कैसे बिहेव करते हैं क्लास में। अब वो पार्टिसिपेंट है वहाँ पे, खुद भी उसने उस उसका पार्ट बना हुआ है और वो ऑब्जर्व कर रहा है। यहाँ पे तो बच्चों को नहीं पता कि वो ऑब्जर्वर है, कभी-कभी पता भी होता है, जैसे कोई ट्राइबल ग्रुप है, आप उसको स्टडी करने गए हो तो आप उसके साथ रह रहे हो, उसके बीच में रह रहे हो उस ग्रुप के, और उनको पता है कि आप उनको ऑब्जर्व करने के लिए आए हो, उनके ऊपर स्टडी करने के लिए आए हो, तो वो भी पार्टिसिपेंट हो सकती है। तो observation, observer take some time to establish a rapport with the group. Rapport मतलब उनके साथ फ्रेंडलीनेस करनी पड़ती है, बातचीत करनी पड़ती है, उनको कंफर्टेबल बनाना पड़ता है कि वो आपके साथ सेम बिहेव करें जैसे वो नेचुरली करते हैं। दे स्टार्ट एक्सेप्टिंग यू, आपको एक्सेप्ट करें। लेकिन यहाँ पे क्या होता है ना कि उस ग्रुप को पता होता है कि आप उनको ऑब्जर्व करने के लिए आए हो, तो उस केस में उनका नेचुरल बिहेवियर चेंज हो सकता है। बस ये प्रॉब्लम है पार्टिसिपेंट में। तो what are the advantages of OBSERVATION METHOD? कि इससे लोगों के बिहेवियर को स्टडी कर सकते हैं नेचुरलिस्टिक तरीके से, बट ये लेबर इंटेंसिव है, आपको पता ही है किसी को ऑब्जर्व करना और नोट करना काफ़ी ज़्यादा टाइम कंज्यूमिंग और लेबर इंटेंसिव हो सकता है, टाइम कंज्यूमिंग है, और इसमें आपका खुद का बायस यानी कि ऑब्जर्वर बायस भी आ सकता है। आ, आपको जो लगता है आप ऑब्जर्व कर रहे हो किसी को, लेकिन आपको जो लगता है कि आपने ये देखा वही आपको दिख रहा है, आप दूसरे तरीके से नहीं देख पा रहे हो या आपके खुद के माइंड में कुछ चल रहा है, तो वो बायस आ सकती है। हमारी ऑब्जर्वेशन हमारी वैल्यूज़ और बिलीफ से इन्फ्लुएंस हो सकती है। We see things as we are and not things are. ये कह रहे हैं कि कई बार ऐसा होता है कि हम चीज़ों को ऐसे देखते हैं जैसे हम खुद हैं, तो वो ऑब्जर्वर बायस होता है, तो ये इसका डिसएडवांटेज है। तो इस केस में ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश ये करनी चाहिए कि जब हम ऑब्जर्व कर रहे हैं तो हम फेयरली न्यूट्रली ऑब्जर्व करें चीज़ों को, अपने तरीके से ना इंटरप्रेट करें, बस जो हो रहा है उसको रिकॉर्ड करें। तो this is the OBSERVATION METHOD. अभी हम और भी मेथड्स पढ़ेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.